दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Qualcomm का जो Snapdragon 855 है, 845 है और 835 है, तिनों के अंदर क्या-क्या जो है समानता है, फिर क्या-क्या इन में भिन है, या अलग-अलग है difference है, तो Snapdragon 855 वर्सीज है, 845 वर्सीज है, 835 है, तिनों का comparison कर लेते हैं इस वीडियो के अंदर तो आग बात कर रहे हैं आपर तिनों CPU के comparison की, 855, 845, 835, तिनों के अंदर क्या है, आपर अलग-अलग है चीज़ें दी गई है, और कौन सा है आपर advance है, आप इन इसे comment में बता देना, तो इस्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को या पर पहले बात कर लेते हैं, Snapdragon 855 की, इसके अंदर आपको ARM Cortex Cryo 485 मिलता है, नेक्स हैं यहां पर 845, इसके अंदर यहां पर Cryo 385 मिलता है, 835 के अंदर Cryo 280 मिलता है, बात कर लेते हैं यहां पर CPU configuration की, तो तीनों के अंदर 8Course यहां पर चलती हैं, लेकिन 845 और 835 के अंदर 8Course रहती हैं, लेकिन इसमें जो है, ट्रिपल कोर्स के साथ 8Course हैं, हैस्ट कोर यहां पर 2.84 GHz है, जो कि Cortex A76 को सपोर्ट करती है, और 3Course यहां पर चलती है, 2.42 GHz के ऊपर, A76 के ऊपर यहां पर चल रही हैं, 4Course यहां पर चलती है, 1.8 GHz पर Cortex A55 के साथ, यह हो गए 855, Snapdragon 845 के अंदर कोर्स रहेंगे, आपर 4X 2.8 GHz A75, और 4 4X Core से यहां पर चल रही है, 1.7 GHz A55, Cortex से यहां पर CPU है, Snapdragon 835 के आपर बात करें, तो 8Course है, तो 4X चलती है, 2.45 GHz A73 के ऊपर, 4Course यहां पर चलती है, 1.9 GHz Cortex A53 के ऊपर, नेक्स बात करते हैं, आपर GPU गी, तो Snapdragon 855 जो है, Android 640 GPU का यूज़ करता है, यहां पर जो 845 है, यह कर है, 630 Android GPU और 540 GPU यूज़ करता है, Snapdragon 835, नेक्स बात करते हैं, आपर DSP की तो, Hexazon 600 नबर रहती है, नहीं पर 845 के अंदर, Hexazon 685 जो है, आपर चलती है, और 625 चलती है, 835 के अंदर, और नेनोमेटर की बात करें, तो 7 नेनोमेटर रहेगा है, आपर 855 का, और 845 का है, आपर रहेगा, 10 नेनोमेटर, फिन फेट, LPP, 835 का है, आपर रहेगा, 10 नेनोमेटर, LPE, फिन फेट, तो यह जो है, लगले टेकनलोजी के अपर है, आपर काम करते हैं, और कैमरा सपोर्ट के बात करें, तो 855 जो है, 48 है, कैमरा को सिंगल और 24 मेगापिक्सल जो है, आपर dual हाइब एडिड कैमरा सपोर्ट कर सकता है, HDR वीडियो रिकोर्डिंग कर सकता है, और मल्टी फ्रेम के उपर noise कंसलेशन कर सकता है, भहीं पर बात करें, एड़ 45 की, तो 32 मेगापिक्सल एक सिंगल कैमरा यहां पर 16 मेगापिक्सल डूल हाइडिड कैमरा का यूज़ कर सकता है, और HDR वीडियो मल्टी फ्रेम नॉइस रिडेक्शन जो यह भी कर सकता है बात करते हैं थर्टी फाइफ की तो यहां पर जो है थर्टी टू जीवी सिंगल और सिक्स्टी मेगा पिक्सल जो है आइब्रीड ऑटो फोकेस के साथ काम कर सकता है एश्डी या वीडियो यहांपर दिये गये हैं वीडियो क Union जो यहांपर 4 चैन करते हैं , उसी के साथ जो इंए है पर 4 प्लस से सपोट करता नवा फेँ टीक है लेकिन जो तीसरा है यहांपर ऐट है एट थि 5 वो सिरप 4.0 की चैने वाला है और तीनों की तीनों CPU जो है 5G को सपोर्ट करते हैं Snapdragon का जो X50 modem है वो तीनों यापर सपोर्ट कर लेते हैं तो यह था दोस्तों तीनों CPU का compression आपको कैसा लगा है इनकी spaces बगेरा और comparison में आप इनको कितने यापर point देने वाले हैं इसे comment जरूर कर दें दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को लाइक कर दें शेर कर दें कोई सवाल है कोई सब्सक्राइब तो comment box में जरूर बताएं तब तक लिए जय हिंद और पंदे मात्रम